नमस्कार प्रिय मित्रों, मैं गंगाराम और आज का हमारा विषय है ग्रह क्लेश निवारण के कुछ बेहद सरल एवं सटीक उपचार। दोस्तों, विवाह के उपरांत यदि पति पत्नी के बीच में सही तालमेल नहीं है, जीवन में क्लेश रहता है, तो आर्थिक संपन्नता होते हुए भी व्यक्ति का जीवन नरक के जैसा हो जाता है। जन्म कुंडली में मंगल की स्थिति एक, चार, सात, आठ और बारहवें स्थान में होने पर भी व्यक्ति को ग्रह क्लेश रहता है। तो आज की वीडियो में हम इसी विषय पर बातचीत करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समस्याओं का समाधान चाहते हैं या आप बहुत अच्छी श्रेणी के गवर्नमेंट लैब सर्टिफाइड राशि रत्न खरीदना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे यहाँ से सभी प्रकार के रत्नों की अंगूठियाँ बनाकर सिद्ध पूजा पाठ करके देश विदेश में भेजी जाती है। दोस्तों, बहुत सटीक जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अच्छी जानकारी अपने मित्रों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर भी करें। चलिए विषय में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, ग्रह क्लेश निवारण के लिए आप ओम गौरी शंकराय नमः इस मंत्र का नियमित रूप से प्रातःकाल 108 बार जाप करें। अगर आप माला जपनी नहीं जानते, माला से जाप नहीं कर सकते, तो घड़ी देख करके पाँच मिनट आप इस मंत्र का जाप करें। निश्चित रूप से एक सप्ताह के अंदर आपके घर में जो कलेश है वह दूर हो जाएगा। यदि आप इस मंत्र को रोजाना नहीं जाप कर सकते तो आप इस मंत्र को सोमवार के दिन शंकर जी के मंदिर में जाकर के कम से कम 10 मिनट जाप करें तो बहुत अच्छे परिणाम आपको जल्दी ही मिलेंगे। आप अपने पूजा घर में श्री यंत्र और आकर्षण यंत्र, ये दो यंत्र ज़रूर रखें। इनको रोजाना स्नान कराएं, इनको तिलक करें और नियमित रूप से जो व्यक्ति श्री यंत्र के एवं आकर्षण यंत्र के दर्शन करता है उसके घर में किसी प्रकार का क्लेश नहीं होता। आपकी जन्म कुंडली के अनुसार, आपकी नाम राशि के अनुसार किसी अच्छे ज्योतिषी की सलाह से पुखराज रत्न धारण करने से भी ग्रह क्लेश का निवारण हो जाता है। बृहस्पति ज्ञान के देवता हैं। ज्ञानम सद्गुण मात्मजम च सचिवम स्वाचार्य माचार्यकम। जितना भी ज्ञान है, सद्गुण है, उनके अधिष्ठात्री देवता बृहस्पति हैं और बृहस्पति देव को घर गृहस्थी के सुख का कारक माना जाता है। तो यदि आपकी राशि के अनुकूल है, आपके लगन के अनुकूल है, आपकी हस्तरेखाओं के अनुकूल है, तो एक अच्छी क्वालिटी का श्रीलंका का पुखराज रत्न ज़रूर पहने, इससे आपको एक सप्ताह के अंदर लाभ दिखाई पड़ेगा। दोस्तों, ग्रह क्लेश निवारण के लिए आप एक मुखी या दो मुखी रुद्राक्ष चांदी में मढ़वाकर लाल धागे में गले में धारण करें तो इससे भी आपके परिवार में शांति रहेगी, आपका व्यापार बढ़ेगा, आपके चेहरे के तेज बढ़ेगा, आपकी वाणी का तेज बढ़ेगा। एक मुखी या दो मुखी, दोनों में से जो भी रुद्राक्ष आपको उपलब्ध हो जाए, होना चाहिए ओरिजिनल, और जहाँ तक हो सके अगर नेपाली रुद्राक्ष आपको मिल जाए तो उसके रिजल्ट बहुत बेहतर रहते हैं। जितने भी उपाय मैं आपको बता रहा हूँ उनमें से जो भी आपको कंफर्ट हो, जो भी आसान हो, उस उपाय को आप करें। सभी उपाय कर सकते हैं तो करें, नहीं तो इनमें से एक या दो उपाय का आप चयन कर सकते हैं। सोमवार के दिन किसी सौभाग्यशाली स्त्री को श्रृंगार का समस्त सामान, चाहे छोटे स्तर पर चाहे बड़े स्तर पर, वह तो आपका बजट है, शीशा है, कंघा है, बिंदी है, सिंदूर है, साड़ी है, श्रृंगार का सामान सौभाग्य सौभाग्यशाली स्त्री को सोमवार के दिन यदि आप दान करेंगे तो निश्चित रूप से इससे आपके घर में शांति होगी। दोस्तों, साल भर में एक बार अखंड रामायण का पाठ भी अपने घर में कराना बेहद शुभ और अच्छा माना जाता है। यदि बहुत सारे उपाय कराने के बाद भी पति पत्नी के बीच में तनाव बना रहता है तो आप अपनी जन्म कुंडली चेक कराएं, और अगर जन्म कुंडली में मांगलिक दोष है, जन्म कुंडली में मंगल एक, चार, सात, आठ या बारहवें स्थान में मौजूद है, तो यह ग्रह घर की सुख शांति का विनाश करता है। तो फिर योग्य आचार्यों के द्वारा मंगल की शांति और महामृत्युंजय का जाप अपने घर पर कराएं, यह आपके लिए बेहद शुभ रहेगा। तो दोस्तों, बहुत सूक्ष्म में मैंने आपको बताया, यह थे ग्रह क्लेश निवारण के कुछ बेहद शानदार और सटीक उपाय। मैं कामना करता हूँ आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जल्दी ही मिलेंगे किसी ऐसी ही शानदार जानकारी के साथ। चलते चलते मैं आपको बता दूं, यदि आप ज्योतिष दिखाना चाहते हैं तो मुझे अपनी जन्म कुंडली और हस्तरेखा व्हाट्सअप कर सकते हैं, और राशि रत्न खरीदने के लिए आप सीधे सीधे मुझे कॉल कर सकते हैं। नमस्कार।